यह है 2014 model TVA सपाची RTR 310 और इस बाइक में जो फीचर्स आपको मिलेगा वो फिर या तो कार में मिलेगा या तो TVA सपाची RTR 310 में मिलेगा क्या मिलेगा वो आप इस वीडियो में जानने वाले हैं उससे पहले अभी तक चैनल को सब्सकाइब ने किया सब्सकाइब जरूर करे देखे इसमें जो आपको special feature मिलता है जो की car जैसा feature इसके अंदर आपको मिलने वाला है सबसे first and first है दोस्तो इसके अंदर आपको मिलेगा cruise control जी स्कीट को ये क्रूज कंट to के साथ साथ ते संदर आपको मि ये क्रूस कंट्रूल के साथ अपको त्षी होले केंद साथ वाद परिमقط कम्रon चलिए औट को पांगे तो चलिए और हम आपको डिटेल से पहले अगर अभी तक सस्काइब कर एक बात कि यह इतना बड़ा जो है आपको किसी में नहीं मिलेगा यहां पर आपको RTR 310 की बेजिंग यलो कलर में है है फुल LED हैड़ आपको DRN मिलेगा इस्पिरिट में आपको यहां पर हैड़ लाइट मिल जाता है यह आप इस तरह से दे सकते हैं इसा ही यह जलने वाली है तो काफी अच्छा मिलेगा यहां पर आपको पूरा बिलेग फिनिशिंग यहां पर होर्ष का लोगो यह इस तरह से रहने वाला इसका लाइट यह रहा है इसका मठगार जो कि काफी स्पोर्टी लुक में आपको मठगार मिल जाता है डूल टोन फनिसिंग के साथ इसके अंदर आगर आप देखोगे तो यह देखे यलो और बिलेक फिनिसिंग यहाँ पर रिफ्लेक्टर मिलेगा और यह इसके और यह पूरा गोड़न कलर का रहने वाला है और यह पूरा ठीक रहने वाला है ynुटकर कर रहेगा यहाँ पर इसका जो मिली अर पर ईसकी फ्लीक मिलेगा और इसके अंदर आप मिल जाएगी हाँ पर टीवियस रेसिंग लिखा हुआ यह देखिया पूरा और इसके अंदर आपको टारी मिलता है वह न वन टन बाई सबंटी का एक सो दस बाई सतर का और सबंटीन इंच की आपको मिलती है हुई लिसके अंदर से यानि की सतरा इंच की यह आप देश सकते है टीवियस की बाई को में अधिकतर 17 इंच की मिल जाती है और यहाँ पर आपको मिलेगा भई स्मार्ट इसकनेट की स्पेशल बैजिंग जवार दस यहाँ पर आपको गिरिल दिया गया है काफी अच्छा स्पोर्टी लुक में है डूल टोन फिनिसिंग के साथ येलो एंड ब रहेगा आपका यह देखिए यह आपका फिल्टर एंजिन गाड आपका रहेगा यह पूरा इस तरह से सटप दिया गया आप देखिलो पूरा यहां से भी यह पूरा सटप इस तरह से रहेगा ठीक है आप यहाँ पर अगर आप देखोगे सबसे पहली बात यहाँ पर 4 step adjustable आ यहाँ पर cruise control hazard button आपको इसके अंदर मिलेगा देखिए जिसे यहाँ बटन हमने प्रेस किया तो इसके चार उन्डीगेटर एक साथ जलने लगे यह आप देखिए यहाँ बटन यह दिखवान हो गया चार उन्डीगेटर तो hazard button आपको मिलेगा यहाँ पर passing मिलेगा cruise control यह आप नहीं दिखो सब पूरा बताया है इसका ठीक है यहाँ से अब बैक आजिए अरबन सेट दिखो coolant temperature यहाँ पर रेंज आपका दिखाएगा यह सब आपका दिखाएगा जिखाएगा यहाँ पर urban mode है यह मीनू आपका रहेगा उसके बाद यहाँ पर यहाँ पूरा setup आप डिजी डोक्स, क्रेस अलेट, gopro control इसके अंदर, traction control सब कुछ आपको मिलेगा इसके अंदर आपको मिलेगा राइड मोड मैं आपका sport mode, track mode, urban mode, red mode, super, moto, super mode, also super motor mode और उसके बाद यहाँ पर जो है इत्ते सारे features मिल जाते हैं इसके अंदर यहाँ दे सकते हैं तो यह feature आपको कै रेसिंग सिंस 9082, यह पाँच इंस की TFT डिस्प्ले मिलती है, instrument cleanser, wear your gear, देखो, यह पूरा रहेगा, ठीक है न, यह आपका high RPM limit है यहाँ पर horse का logo, और यह रहा इसका mirror जो की aluminium पर रहेगा, fuel tank यह रहा, e20 का model है, fuel tank आपको dual tone facing के साथ horse का logo, यह आप ग्रे, यहाँ पर आपका यह यह लो, आप आच्छे के basing, जबर 10 यह रहा इसका frame, RTR 3T8 की basing, और यह जो frame इसके अंदर आपका दिया गया भाई, वह फ्री styler frame, यह जबर 10 रहेगा, यह जो आप देखो यह पूरा, फ्री styler frame है, steel वाला, यह पूरा रहेगा, engine आप देखो, यह दिखो आप, डियू DOHC engine इसके अंदर, dual overhead camera, यह जो से इसका, पूरा इस तरह से नीचे गया है, यह आप gear lever है, जो कि sleeper clutch है, और इसके अंदर आपका मिलेगा, cruise control, traction control, यह आप देखते पूरा, brake lever, gear lever इस तरह से रहेगा, gear lever है, sorry, यह आप देखते हो, काफी घजब के हाँपर, आइल पर इसके 310 cc का है, पर इसके engine इंजिन मिलेगा, DOC engine मिलेगा, 312.2 cc का, 97,000 RPM इसका maximum power है, maximum जो टार्क के 680 है, मालेच 25 का देगी, और fuel tank जो है, साथे 11 liter fuel tank capacity है, साथे 11 liter petrol आगा इसके अंदर, ठीक है, 820 का model fuel tank इस रहेगा, इस साइट से भी आप देख लीजी, यह देखो, जबरतस यहाँ पर 8R 310, यह आपका liquid cool है रहेगा, पूरा liquid के DOC, reverse, inclineded, inclineded मिलेगा, देखो है, यह पूरा है, RT sleeper clutch, इसके अंदर, donut block, यह पूरा लिखा है, यह पूरा लिखा है, यह पूरा बंदना हो, यह आपका रहेगा, TVS racing, sleeper clutch, DOC, engine आप देखो, यह पूरा इस रहेगा, अल no cross suspension रहेगा, वो भी adjustable है, इसके अंदर, अब इसके बाद यहाँ पर यह एक जास दो को, यह एक जोस आपको RTR 310 वाला ही मिलेगा, जो कि आप देखते हैं, यह आपका steel पर रहेगा, एक जोस इस रहेगा, यहाँ पर यह ऐल्मॉनियम पर आपका रहेगा, साल अंसार इस रह से रहने वाला है, यह आप देखते हैं, पूरा इस तरह से आपको मिल जाता है, और उसके बाद भाई, इसका जो सीट है यह आपको मिलता है, बेंटी लेटर सीट, यह देखिया आप, बेंटी लेटर सीट है, इसके अंदर यह ठंडा करेगा, ठीक है, बेंटी लेटर सीट आपको रहे ना करम नहीं लगे गए तीबिस रेसिक ब्रांडिंग इस इस प्लेट में सीट आपको मिलेगा यह आप चाहबी लगा कोड़ सकते हैं इस प्लेट में आपका ग्रेवरेल अलमुनियम का मैट बलेक्स नहीं यहां पर आपका टीविस की बैजिंग और यह रहा है इ यह पीछ पीछे का फेंडर रहे का नमबर पर लाइट वाइट रिफ्लेक्टर नमबर पर यहां लगेगा पूरा इस तरह से काफी लंबा चोड़ा सटप मिलता है तो काफी स्पोर्टी लुक है दोस्तों काफी अच्छा मोटो बलोगिं के लिए या फिर राइड करते हैं भगाने के लिए और टूट टेरेबल के लिए सबसे मस्त गाड़ी आपको मिलती है यह तो सारे फीचर के साथ यह आपको मिलती है और प्राइस में दो लाग पंचाननवे हजार रुपे पीछे आपको मिल जाता है दोस्तों चाली समीम का डिस ब्रेक एब्यस के साथ और यह देखे 240 समयम का है डिस ब्रेक एब्यस के साथ यहां पर आपको यलो कुलर की हुइल मिलती है पीछे टीवेस रेइसिंग के रेपिंग और टायर इसके अंदर आपको मिल जाता है वन फिप्टी बाई 60 का 150 by 60 और 17 इसके फिल रहेगी और इसके अंदर आपको मिलेगी यलो कलर की तो स्विंग आरवे है बाई बर का आपको डिस मिलेगा 240 समयम का पीछे 240 समयम का रहेगा काफी अच्छा एब्यस के साथ है यह आप फिल देख सकते हैं काफी अच्छा रहेगा यह इस तरह से तो आवास भाई बहुत ही तगडी है जैसा कि आप देखे रहे हैं और यहां पर इंडिगेटर जो है इसके रियर हुइल के ऊपर दिया गया है यहां पर नहीं यह चीज काफी अच्छा है तो आप इसके अंदर आप भाई कॉल मिस्कॉल ब्लूटू कर सकते हैं नेविगेस हम देख सके हैं पूरा बहुत सारी फीचर है पूरी टीटेस कर बताएंगे हम तो भाई बहुत समय लगेगा आप इसको लेना चाहें तो नेजदी की टीवे सोरूम पर विजिट करें और इस बाइक को टेस्ट ड्राइब भी लें चेक करें अच्छे से चलाएं तो दो एक्सर जरू किदिये